Hello friends, welcome to my channel and thanks for watching this video. तो आज मैं इस वीडियो में आपको बहुत ही सुंदर सी सलवार की मोहरी का डिज़ाइन बनाना बताऊंगी। और इस मोहरी को अफ़गानी मोहरी भी बोलते हैं क्योंकि इसके सेंटर में प्लेटें होती हैं और ये पहनने पर बहुत प्यारा लुक देता है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं बनाना। ये है सलवार जिस पर मुझे डिज़ाइन बनाना है और ये लेस का यूज़ करते हुए मैं डिज़ाइन बनाऊंगी। ये बॉर्डर है जो मुझे इसकी शर्ट के साथ मिला था, तो मैंने ये बॉर्डर कट कर लिया है। और ये सलवार है जहाँ हमें मोहरी बनानी है, तो ये मैंने 19 इंच की कट कर ली है और 16 या 15 इंच का जो बॉर्डर है हमें इसके ऊपर बनाना है। बीच में हमें प्लेटिंग देनी है, इसलिए इसमें मैंने मार्जिन दिया हुआ है। तो इस बॉर्डर को हम कर लेंगे 15 इंच पे का कट। आपको जितनी इंच की मोहरी बनानी है तो आप उतनी इंच का ही बॉर्डर या लेस कट करिएगा। तो ये मैंने बॉर्डर कट करके इसके पीछे जो है बकरम पेस्ट कर ली है। और बकरम पेस्ट करने के बाद अब हम इसके ऊपर लेस सिलेंगे। तो अभी हम एक साइड इस लेस को अटैच कर लेते हैं, फिर दूसरी साइड इस लेस को अटैच करेंगे। और लेस को अटैच करते वक्त आप ये ध्यान रखिएगा कि मैंने किस डायरेक्शन में इस लेस को अटैच किया है। देखिए एक साइड हमारी लेस जो है वो अटैच हो चुकी है। अब हम इस लेस को दूसरी साइड भी अटैच कर लेंगे। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आप वीडियो तो देख लेते हैं लेकिन लाइक नहीं करते हैं, ना ही सब्सक्राइब करते हैं मेरे चैनल को, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए लेस जो है वो अटैच हो चुकी है। अटैच करने के बाद जो है हमें इसे सिंपली ऐसा फोल्ड कर लेना है। देखिए कितना खूबसूरत सा जो बॉर्डर बन के है हमारा कंप्लीट हो जाता है। अब इस बॉर्डर को हम लगाएंगे सलवार के ऊपर। तो सलवार में हमें क्या करना है, बीच में प्लेटिंग देनी है। तो सलवार में जहां हमारी मोहरी अटैच होनी है उसको हम फोल्ड करके बीच सेंटर का मार्क कर लेंगे। तो बीच सेंटर में मैं कर लूँगी कट। कट लगाने के बाद देखिए हम जहाँ पर बॉर्डर लगाना है उसकी चौड़ाई पे भी हम एक मार्क लगा लेंगे, क्योंकि हमें नीचे की साइड भी प्लेटें देनी है और उतनी चौड़ाई पे हमें ऊपर की साइड भी प्लेटिंग देनी है। तो अभी हम नीचे की साइड प्लेटें दे लेते हैं। नीचे की साइड प्लेटें लगाने के बाद हमें इतनी चौड़ाई पे, जितना चौड़ा हमारा बॉर्डर है उतनी चौड़ाई पर हमें एक सिलाई ऊपर की साइड भी लगा लेनी है। तो ये नीचे की साइड देखिए मैंने प्लेटें दे दी है और हमारी सिलाई लग चुकी है। अब इसी डायरेक्शन में, जिस डायरेक्शन में हमने नीचे की साइड प्लेटें दी हैं उसी डायरेक्शन में हम ऊपर की साइड प्लेटें दे के इस पर सिलाई लगा लेंगे। उतनी चौड़ाई पे लगाएंगे सिलाई जहाँ जितनी चौड़ाई पे हमारा बॉर्डर लगना है। तो एक सिलाई हमें ऊपर की साइड भी लगा लेनी है।
ये देखिए हमारे ऊपर की साइड भी सिलाई जो है वो लग चुकी है। अब हम इसके ऊपर बॉर्डर अटैच करेंगे। तो बॉर्डर कैसे अटैच करना है हमें, जो हमारा सलवार है, सलवार की मैंने उल्टी साइड ली है और जो हमारा बॉर्डर है जो हमने कंप्लीट किया है वो है वो भी मैंने उल्टी साइड में रखा हुआ है। तो दोनों को हम उल्टी साइड रखते हुए इसको सिल लेंगे कुछ इस तरीके से। सिलने के बाद हमें इसको फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करने के बाद देखिए उसका लुक कुछ इस तरीके से नज़र आएगा आपको। तो नीचे की साइड में हमें एक लगा लेनी है सिलाई, ताकि जो हमने बॉर्डर बनाया है वो अच्छे से सेट हो जाए। तो नीचे की साइड हमें लगा ली है सिलाई। अब एक सिलाई हमें ऊपर की साइड भी लगानी है ताकि जो हमारा बॉर्डर है वो बंद हो जाए। तो देखिए ऊपर की साइड हम लगा रहे हैं सिलाई। सेंटर में जहाँ हमने प्लेटें डाली हैं वहाँ पर आप बहुत ही क्लियरली सफाई से सिलाई लगाइएगा, क्योंकि हमारी जो प्लेटें हैं उसकी डायरेक्शन चेंज नहीं होनी चाहिए। प्लेटों को अच्छी तरह से सेट करने के बाद ही बॉर्डर पर सिलाई लगाइएगा, क्योंकि डायरेक्शन चेंज होने पर सलवार का जो लुक है मोहरी का वो पूरा चेंज हो जाएगा। तो देखिए मैंने प्लेटें की डायरेक्शन अच्छी तरह से सेट करने के बाद ही बॉर्डर जो है उसके ऊपर सिलाई लगाई है। तो ये सिलाई लगा के हमें पूरा बॉर्डर कंप्लीट कर लेना है। ये हो गई कंप्लीट सिलाई। देखिए कितना खूबसूरत सी मोहरी हमारी बन के रेडी हो जाती है। सेंटर में इसमें प्लेटें हैं और बहुत प्यारा लुक लग रहा है इसका देखने पर। और देखिए हमारी जो लेस है वो अंडरग्राउंड लगी है पूरी, बीच में कहीं से भी नज़र नहीं आ रही है आपको। जो हमारा कंगूरे वाला डिज़ाइन है बस वही शो हो रहा है। तो अब हम इस सलवार की मोहरी को कर लेंगे बंद। पक्की सिलाई लगा के हम सलवार की ऊपर लगा लेंगे चारों तरफ सिलाई। सलवार को बंद करने के बाद देखिए हमारी मोहरी जो है कंप्लीट हो जाती है। देखिए कितना प्यारा लुक लग रहा है इस मोहरी का। कंप्लीट हो गई है हमारी सलवार। फ्रेंड्स कैसी लगी आपको ये सलवार की डिज़ाइन, मोहरी की डिज़ाइन? अगर पसंद आएगा तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर करिएगा। और इस डिज़ाइन को आप स्लीव पर भी बना सकते हैं। अभी तक के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे। Take care, bye bye.